सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल YCT Books में एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं फिर से आप लोगों के सामने एक नई VACANCY के साथ आया हूँ। मैं बता दूँ कि डेली आप लोगों के लिए कोई ना कोई नई VACANCY के साथ आता हूँ, चाहे वो आप लोगों के लिए किसी भी सेक्टर से हो, चाहे इंजीनियरिंग फील्ड से हो, डॉक्टरी फील्ड से हो, चाहे आपके किसी भी सेक्टर से हो। बात कर लें इसके अलावा अगर कोई ट्रेनिंग से संबंधित भी कोई ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है जो कि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। कुछ लोग ऐसे इच्छुक होते हैं क्योंकि हमारे चैनल पर बहुत सारे ऐसे लोग जुड़े हुए हैं जो कि विभिन्न प्रकार की ट्रेनिंग वगैरह चीज़ों को भी करना चाहते हैं और उनसे संबंधित भी किताब को हमारी या बुक्स को हमारे जो चैनल से खरीदते हैं या तो लेते हैं। साथ में इससे संबंधित और भी जो डिटेल पॉइंट होती है उसके बारे में भी बताया जाएगा, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं हम लोग आपको, देखिए सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड, अर्थात आप लोग नाम सुने होंगे कि जो आप लोग कोलफील्ड लिमिटेड है इसमें बहुत सारे वर्कर्स काम करते हैं, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी होती है इसकी, ठीक है। तो बात कर ले रहे हैं वहीं में इसकी VACANCIES निकली हुई और ट्रेनिंग के पदों के लिए ही ये ध्यान दीजिएगा आप लोगों के लिए यहाँ पर अप्रेंटिस करने का मौका मिलेगा। जैसा कि आपको बता दें कि हम यहाँ पर 10th, 12th और आप लोगों की जो ITI से संबंधित कुछ ऐसे ट्रेड हैं जहां पर आपको मिलेगा और ये एक अच्छी खासी VACANCY है, 1556 POST है जो कि बहुत बड़ा VACANCIES माना जाएगा। तो बात कर लेते हैं, चलिए देखिए सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड का है, ये अप्रेंटिस करने का मौका है। बात करने से संबंधित कुछ ट्रेड के बारे में, देखिए ट्रेड्स कौन कौन से दिए हुए हैं। फीटर दिया हुआ है जिसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे POST हैं और इसकी जो सीट जो दी हुई है 425 सीट दी हुई है। मिनिमम जो एलिजिबिलिटी दी हुई है कितनी, 10th पास दिया हुआ, ITI दिया हुआ, फीटर ट्रेड से होना चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ जो जान लीजिए, देखिए सबके लिए कॉमन जो होने वाला है वो क्या होने वाला है, जो एज लिमिट है वो कितना होना चाहिए, मिनिमम 18 ईयर होना चाहिए एंड मैक्सिमम 30 ईयर होना चाहिए। पाँच पाँच दस दो हज़ार बीस मतलब आपके पास अभी आपके पास अक्टूबर तक, 5 अक्टूबर तक आपके पास का है समय है। रिलैक्सेशन की बात कर लें तो इसमें मेंशन कर दिया है, तो जैसे कि मैं पीछे भी बता चुका हूँ, मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा एक पॉइंट और भी बता दूँ कि मैं डेली जो वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसमें बहुत सारी मैं चीज़ों को बताया हूँ। कुछ लोगों के जॉब जब भी कोई फॉर्म भरते हैं तो वहाँ बहुत सारी ऐसी डाउट होती हैं, तो मैं धीरे धीरे डाउट्स को क्लियर क्लियर करता हूँ। अगर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हर वीडियो में बतानी ज़रूरी हो जाती हैं। देखिए आपको बता दें कि कई ऐसे राज्य हैं कि जहाँ पे 5% 10% दिया जाता है दूसरे राज्यों के लोगों के लिए आरक्षण के लिए। हर राज्य के अलग अलग नियम है, जैसे भी किसी राज्य का आता है तो वहाँ पर मैं बता देता हूँ कि इस राज्य में इतना परसेंट है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ कि जो मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है उसके लिए एक फिक्स्ड होता है। हालांकि कई ऐसे फॉर्म्स होते हैं जिसमें मना कर दिया जाता है, लेकिन माना ऐसा जाता है कि जो सेंट्रल की अगर कोई VACANCY आती है तो उसमें या तो प्राइवेट की कुछ ऐसी VACANCY आती है जिसमें नहीं रखा जाता है, और सेंट्रल की कुछ ऐसी VACANCY आती है जिसके अंतर्गत 3 साल, ध्यान दीजिएगा ओबीसी कैटेगरी के लिए 3 साल, जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए कोई VACANCY वो नहीं रखा जाता है, और साथ साथ में अगर जो एसटी एससी होते हैं उनके लिए 5 साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है, ठीक है। हालांकि इसमें कई जगहों में और भी ज़्यादा दिया जाता है, चाहे कोई एक सर्विस मैन होता है, चाहे इसके अलावा कोई उसमें पद पर पहले से ही रहता है, चाहे जो भी हो, ठीक है। तो उन लोगों के लिए क्या किया जाता है कि 10 वर्ष या 12 वर्ष का भी रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो मैं बात कर लूँ इसमें अभी क्या दिया हुआ है, तो इसमें अभी आप देख रहे हैं कि करीब करीब इसमें 18 वर्ष मिनिमम दिया हुआ है, और इसके अलावा आपको क्या दिया हुआ है कि 30 वर्ष मैक्सिमम दिया हुआ है। लेकिन आपको जो दिया हुआ है कि 5 वर्ष का जो छूट दिया जाएगा एस टी एस सी के लिए दिया जाएगा, और ओबीसी के लिए जो दिया जाने वाला है वो 3 वर्ष का दिया जाने वाला है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा। बात कर ले रहे हैं हम फीटर की, तो इसमें चार पच्चीस पोस्ट है, टेंथ पास होना चाहिए and ITI in fitter trade होना चाहिए। और इसके अलावा आपके पास ITI होना चाहिए, किस ट्रेड से, फीटर ट्रेड से होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा। और यूनिवर्सिटी के भी जो दिया हुआ वो भी आप देख सकते हैं क्या कौन सा लागू किया हुआ है, ठीक है। बात कर ले रहे हैं वेल्डर की, तो इसमें भी अच्छी अस्सी पोस्ट है और अच्छी खासी पोस्ट है। इसमें भी टेंथ पास ITI वेल्डर है, ठीक है। इसके में अलावा भी देख सकते हैं गैस एंड वेल्डर से आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए वेल्डर का। इसके अलावा भी और भी चीज़ दी कि मतलब किस यूनिवर्सिटी से आपके पास रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप पास आउट हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा बात कर ले इलेक्ट्रीशियन दिया हुआ है, 630 पोस्ट दिया है, जो कि अच्छी खासी पोस्ट है। इसमें भी वही चीज़ें दी हुई हैं, सेम टू सेम चीज़ें दी हुई हैं। मैकेनिक रिपेयर और maintenance of the heavy vehicles के बारे में दिया है, यहाँ पे भी 175 पोस्ट है, यहाँ पे भी सेम वही चीज़ें दी हुई हैं। और आपके पास क्या होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह ये सब चीज़ें ध्यान दीजिएगा कि देखिए आजकल ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना थोड़ा सा टफ हो गया है पहले के ज़माने में, और आने वाले समय में और भी ज़्यादा टफ होने वाला है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें अब दिन प्रतिदिन परिवर्तित होनी जा रही है। और मैं बता दूँ कि जो लोग भी अभी तक नहीं बनवाए होंगे जाकर तुरंत बनवा लें, इसलिए कि अभी अभी आगे जाकर आपको अगर अगले जो छः छः महीने बाद जाएंगे तो आपको बहुत सारी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा और बहुत सारी सारी जो है दिक्कतें हो जाएंगी। जैसे कि आपको बंदूक वगैरह पिस्टल वगैरह जैसे लाइसेंस बनवानी होती है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा दौड़ना होता है, उस तरह की प्रोसेस यहाँ पे भी अपनाना पड़ जाएगा। जो लोग अभी सोचते हैं कि पैसे देकर चाहे ऐसे वैसे फर्जी तरीके से बनवा लेंगे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो जो लोग भी नहीं बनवाए हैं, इसलिए कि बहुत सारी ऐसी VACANCY आती हैं ड्राइवरी वगैरह की, चाहे बहुत सारी ऐसी VACANCY आती हैं जहाँ पे मन, जैसे लागू कर दे, जैसे कुछ फॉर्म्स ऐसे आते हैं जिसमें ट्रिपल सी लागू कर देता है। उसी तरह से अभी क्या करता है कि बहुत सारी ऐसी VACANCY आती हैं जिसमें आप लोगों के लिए ये सर्टेन कर देता है कि नहीं हमारे पास ये चीज़ होना चाहिए, जैसे कि आप लोगों को ड्राइविंग व्हीकल्स के लिए आपके पास होना चाहिए, ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। इसके अलावा चलिए बात कर लेते हैं computer operator and the programming assistant की बात कर रहे हैं। यहाँ पे फिफ्टी पोस्ट दिया हुआ है। Information and communication technology system maintenance की दिया हुआ है, यहाँ पे भी ट्वेंटी फाइव सीट दी हुई है, ठीक है। टेंथ पास हुआ ITI वालों के लिए दिया हुआ है, मैकेनिस्ट के लिए फिफ्टी दिया हुआ है और टर्नर के लिए फिफ्टी दिया है, मेडिकल मेडिकल लेबोरेटरी के लिए पंद्रह दिया हुआ है। तो इस तरह से बहुत सारी पोस्ट है, मतलब कुल मिला के आपके देख सकते हैं कि फिफ्टीन सिक्सटी फाइव पोस्ट है आपके ऑल ओवर कितने सीट हैं, फिफ्टीन सिक्सटी फाइव पोस्ट हैं, जो कि आप लोगों के लिए एक अच्छी खासी पोस्ट मानी जा सकती है। थोड़ा सा यहाँ पे भी आप लोग ध्यान देने वाली बात है। आवेदन की जो अंतिम तिथि है मैं बार बार बता रहा हूँ कि आपके पास अभी भी करीब करीब समझ लीजिए पूरी पूरी वन मंथ का समय बचा हुआ है। ये जो फॉर्म आया था आपके अभी कल में आया था, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि अभी कल में ये छः या पाँच तारीख को आया था, ठीक है। तो आप लोग इसे ध्यान दीजिएगा और अभी आपके पास करीब करीब एक महीने का समय बचा हुआ है, ठीक है। आप लोगों में इसमें एक और भी कंट्रडिक्शन वाली चीज़ें दी हुई उसके बारे में मैं चलिए बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पहले तो ध्यान दीजिए कि ITI का जो ट्रेड अप्रेंटिस है उन लोगों के लिए क्या सैलरी रखा जाएगा, सात हज़ार रुपये रखा जाएगा। तो यहाँ पे कुछ लोग ये मतलब मेरे से पूछे थे क्या सर यहाँ पे खाने पीने की व्यवस्था, देखिए यहाँ पे इसमें मेंशन नहीं किया जाता है, लेकिन कुछ जगह ऐसे होती हैं जहाँ पर क्या होता है कि खाने पीने रहने का खर्चा भी क्या करती है वहाँ की संस्थानें उठाती हैं आपको इतना देने के बाद से, ठीक है। मैक्सिमम जगहों पर हमको यहीं पे देखने को मिलता है, ठीक है। और एक चीज़ मैं यह भी यहाँ पे भी देखता हूँ कि जो दस परसेंट से बारह परसेंट होती है, जो दो साल का अगर आप जो ट्रेनिंग करने के लिए जाते हैं जब दो साल का, तो वहाँ पे जब आप अगले अगले साल में प्रवेश करते हैं तो दस से पंद्रह परसेंट आपकी सैलरी में क्या कर दिया जाता है, इंक्रीज आपके इंक्रीज कर दिया जाता है। तो ये भी ध्यान देने योग्य बातें होती हैं। चलिए बात कर लेते हैं इसके अलावा क्या दिया, अनिवार्य योग्यता दिया हुआ जिन अभ्यर्थियों के लिए उम्र दिनांक इतना इतना तक अठारह से पैंतीस वर्ष से अधिक होगा वह आवेदन पर विचार नहीं कर सकते, मतलब इससे कम या इससे पैंतीस से अधिक होंगे तब, ठीक है। इसके अलावा मैं बात कर ले रहा है कि क्या दिया हुआ अभ्यर्थियों के लिए कम से कम दसवीं उत्तीर्ण हो और संबंधित ट्रेड जो भी दिया हुआ है कि इलेक्ट्रॉनिक फिटर, वेल्डर आदि जो कि हम पीछे देख चुके हैं, इससे संबंधित होना चाहिए, ठीक है। आवेदन की जो अब चयन की प्रक्रिया जो दी हुई है आप लोग ध्यान देने योग्य बात है, ये भी दे दीजिएगा, ठीक है। निम्नलिखित अभ्यर्थियों पर चयन की प्रतिक्रिया में प्राथमिकता दिया जाएगा, ये ध्यान दीजिएगा। देखिए जो लोग, मैं बता दूं यहाँ पे देखिए तीन पॉइंट्स दिए, मैं तीनों पॉइंट्स के बारे में बता देता हूँ। देखिए जो लोग अगर पहले से ही वहाँ पे अगर आपके किसकी मतलब आपके पहले लोग हैं वहाँ पर, या वहाँ पे अगर कोई आपके रिलेटिव हैं जो, तो वहाँ पर आप वहाँ पर भी क्या कर सकते हैं कि वहाँ पर आपको प्राथमिकता दिया जाएगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ की अगर आपकी कोई ऑफिसर वगैरह चाहे वहाँ से अगर आप ट्रेनिंग वगैरह किए हैं, चाहे आपके पास कुछ ऐसा है यहाँ से किए हैं, तो आप वहाँ से साइन करवा कर या आप अप्रूव्ड करवा कर ले सकते हैं कि हाँ यहाँ पर हमारे यहाँ पर ये वर्क किए हुए हैं, जो कि वहाँ पर आपके कोई ऑफिसर वगैरह होता है चाहे जो भी होता है, तो वहाँ पर आप जाकर दिखाएंगे तो वहाँ पर भी आपको प्रायिकता देने की बात की जाएगी। इसके अलावा जो झारखंड में है तो झारखंड के लोगों को भी यहाँ पर प्रायिकता देने की बात की गई है। जो लोग ITI झारखंड वगैरह से किए हैं तो वहाँ पर प्रायोरिटी भी दिया जाएगा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए बात कर लेते हैं आवेदन की प्रक्रिया जो दिया हुआ है, जो मैं आप लोगों के लिए PDF सेंड करता हूँ वो आप लोगों को टेलीग्राम पर सेंड कर देता हूँ। तो आप टेलीग्राम पर जाइए और ये जो लिंक दिया हुआ है इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा और आसानी से आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे आप, और वहाँ पर आप आसानी से इसको ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा जो पॉइंट्स दिया हुआ आप लोग देख लीजिएगा, और कुछ चीज़ें मैं डिटेल में नहीं बताता हूँ जिससे कि वीडियोज़ लंबा हो जाएगा। अगर आपको कोई चीज़ छूट जाता है तो आप कमेंट में भी पूछ सकते हैं, अदरवाइज आपको टेलीग्राम पर PDF में सेंड कर देता हूँ, तो वहाँ पर जाकर अभी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ें दी हुई है। अब मैं आप लोगों की जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो थोड़ा सा बता दूँ। चयन की जो प्रक्रिया दी हुई है यहाँ पे वही चीज़ें देख सकते हैं। चयन की प्रक्रिया जो सीधी चीज़ है और वहीं पर होती है। आप लोगों के लिए सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है वो होने वाला है कि आपका SYLLABUS क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखिए मैं SYLLABUS आपको यहाँ पर डिटेल में समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए SYLLABUS में जो होने वाला है उसमें पांच चीज़ें, आपको पांच सब्जेक्ट होने वाला है। तो ये ध्यान देने योग्य बातें हैं, कौन कौन सी पांच सब्जेक्ट होने वाला है। पहला जो होने वाला है आपका तो जनरली पता होता है कि जनरली मैथ होता है, ठीक है। दूसरा क्या होने वाला है, रीजनिंग होने वाला है। तीसरा क्या होने वाला है, वो इंग्लिश होने वाला है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और चौथा जो है वो GK GS current affair संबंधित पॉइंट होने वाला। अब पांचवा जो है वो आपका प्रोफेशनल स्किल देखा जाएगा, प्रोफेशनल नॉलेज देखा जाएगा, उससे संबंधित भी क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से कुल मिलाकर आपके पास प्रोफेशनल स्किल और प्रोफेशनल नॉलेज से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस तरह से पांच टॉपिक्स होते हैं और पांच टॉपिक से आपके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इन सब पांचों चीज़ों पर आप फोकस कीजिएगा। और इसके बारे में अगर आप SYLLABUS वगैरह अगर PDF वगैरह भी आप चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़कर वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम लोग हमारे वहाँ से जुड़िएगा और मैं आपको वहाँ पर डाउनलोड करके आप लोगों को दे दूंगा, तो फिर आप लोग वहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है। अन्य नियम व शर्त भी दी हुई है, तो आप यहाँ से डिटेल दी है तो आप लोग फिर से पढ़ लीजिएगा कि अन्य नियम व शर्त क्या दी हुई है, उसके बारे में भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है।
इसके अलावा जो सूचना वगैरह दी गई है तो सूचना वगैरह आप लोगों के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जो कि आप लोगों के दृष्टिकोण से हो सकता है। देखिए वर्ड सर्टिफिकेट जो दिया हुआ यही है कि जो आप लोग जाकर अपने यहाँ से जमा करेंगे। अगर बंदा कोई ऑफलाइन के माध्यम से जो प्रेषित करना चाहता है तो वहाँ पर भी यह सब चीज़ें दी हुई हैं। आप लोगों को सर्टिफिकेट दिया अगर PDF आप डाउनलोड कर कर आप इसको निकलवा कर इस चीज़ों को भर कर आप भरना चाहते हैं अपनी यूनिट एरिया, चाहे अपने एरिया के किसी भी ऑफिसर या जो भी है उनसे साइन करवा कर भेजना चाहते हैं या उनके यहाँ जमा करना चाहते हैं डेट से पहले, तो वहाँ पर भी जमा कर सकते हैं। तो ये भी आप लोगों के लिए नीचे दिया हुआ है, दो पेज में है करीब, ठीक है। तो इसे भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और इसे भी आप लोग क्या कर सकते हैं कि निकाल कर फॉर्म को फिलअप करके भी भेज सकते हैं। तो ये ध्यान देने योग्य बातें हैं, ठीक है। तो इसमें जितनी भी चीज़ें थी मैंने आप लोगों को मैक्सिमम चीज़ें बताने की कोशिश की है। अगर इसके अलावा कोई चीज़ें बच जाता है तो आप लोग हमारे चैनल के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में नंबर भी दिया हो, वहाँ पर भी पूछ सकते हैं। साथ में अदरवाइज कोई भी चीज़ें है तो आप टेलीग्राम पर भी जुड़कर वहाँ पर भी चीज़ों को पूछ सकते हैं। तो मैक्सिमम हमारे चैनल को जुड़िए, चैनल को शेयर कीजिए। अगर आपके भाई दोस्त मित्र बहन कोई भी चीज़ है आपको उनको भेजना चाहते हैं तो आप लोग भी उनको भी भेज सकते हैं, जिनको भी, उनको भी पता चल सके कि हाँ इस तरह की VACANCY आई है। और मैं डेली आप लोगों के लिए कोई ना कोई नई VACANCY के साथ आता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद ये होता है। और मैं डेली आप लोगों के लिए कोई ना कोई कोई ना कोई कहीं ना कहीं की कोई भी VACANCY जो होती है जो कि इंपॉर्टेंट होती है आप लोगों के लिए सर्च करके जरूर लेकर आता हूँ। तो मैक्सिमम लोग हमारे चैनल को जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। Thank you दोस्तों, thank you.